नमस्कार, आप सुन रहे हैं 91.2 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर Hello Haldwani को। मैं डॉक्टर रुचि तिवारी, सहायक प्राध्यापक मनोविज्ञान विभाग, आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज हम हमारे साथ हैं डॉक्टर ललित मोहन पंत, ये भी मनोविज्ञान विभाग में उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी में सहायक प्राध्यापक हैं। और आज हम वार्ता करेंगे अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस और मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों पर। तो नमस्कार डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नम, नमस्कार मैम।
तो सर, हम आज बात कर रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस और मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों पर। तो सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि सर कि ये अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस क्या है?
जी मैम जो ये अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस है ये एक संपूर्ण विश्व में जो युवाओं हैं युवा जो शक्ति है उनकी समस्याओं या उनके जो भी मुद्दे हैं उनको लेके हम वर्ष में एक दिन एक दिवस मनाते हैं ताकि उनकी जो भी उनकी समस्या है उनको एड्रेस कर सकें। ये नॉर्मली हम इसको 12 अगस्त को इसको मनाते हैं और इस बार का जो थीम है उसमें हमने जो बात रखी है युवा शक्ति और उनकी जो सस्टेनेबल वर्ल्ड में जो उनकी युवा शक्ति है उसके बारे में।
जी।
Uh, मतलब अगर पर्टिकुलरली मैं इसको बोलूँ green skills for youth toward a sustainable world मतलब कैसे हम आ, उनकी जो ग्रीन स्किल्स है उसको वो कर सकते हैं ताकि सस्टेनेबल वर्ल्ड की तरफ हम मूव ऑन कर सकें।
तो अब हम बात करेंगे मानसिक स्वास्थ्य की। तो सर, जैसे आपने युवा दिवस के बारे में बताया कि युवा दिवस क्या है, कब मनाया जाता है, तो इसी में हमारा जो टॉपिक में मानसिक स्वास्थ्य जुड़ा है उसके उस पर भी थोड़ा आप प्रकाश डालने की कोशिश, मतलब अगर आप चाहें तो प्रकाश डाल दीजिए कि मानसिक स्वास्थ्य क्या है।
मैं मैम जो हमने थीम रखी थी मतलब जो इस बार की थीम है इंटरनेशनल यूथ डे की green skills for sustainable green skills for youth in a sustainable world इसी थीम को लेके हमने आज का ये लेक्चर भी रखा। और जो इसका आज का जो मुख्य मुद्दा है वो ये है कि mental health skills in a sustainable world मतलब जो युवाओं के लिए जो मेंटल हेल्थ स्किल्स की जो ज़रूरत है सस्टेनेबल वर्ल्ड में वो क्यों है आ, आ, कैसे है कौन उसको पूरा कर सकता है इन सारे मुद्दों को लेके ही हम आज चले हैं। और इसी में जो आपका जो सबसे पहला जो सवाल आपने जो पूछा था कि मेंटल हेल्थ के बारे में कि मेंटल हेल्थ है, है क्या या कैसे हम इसको एक सस्टेनेबल वर्ल्ड के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए मैम जब हम बात करते हैं मेंटल हेल्थ की तो इसके दो मीनिंग हमें समझ में आते हैं। एक लेमन टर्म में अगर हम इसको समझें तो जैसे आम हमारे आसपास में जो और लोग बातें करते हैं कि जब हम मेंटल हेल्थ की बात करते हैं तो लोग सोचते हैं कि कहीं ना कहीं एक मेंटल एनॉमलीज की हम बात कर रहे हैं मेंटल डिसऑर्डर्स की बात कर रहे हैं। जबकि मेंटल हेल्थ जो है वो एक एनॉमलीज ना होकर केवल एक डिसऑर्डर ना होकर एक कॉम्प्रिहेंसिव वर्ड है। है ना? जिसमें हमारे आ, हमारे साइकोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल या जो भी उस डिसेबिलिटी फिजियोलॉजिकल डिसेबिलिटी के कंसिक्वेंटली जो भी हमारे बिहेवियर में चेंज आता है वो सारे के सारे हमारे मेंटल हेल्थ के इश्यूज बन जाते हैं। और जब हम इसको सस्टेनेबल वर्ल्ड के साथ जोड़ते हैं तो सस्टेनेबल वर्ल्ड के साथ जोड़ने का तात्पर्य यहाँ पे ये हो जाता है कि एक सर्टेन मोमेंट पे अगर किसी इंडिविजुअल के साथ कुछ की साइकोलॉजिकल या साइकोफिजिकल या न्यूरोलॉजिकल डिसेबिलिटी अगर आ रही है तो हम उसको अकेले न छोड़ें बल्कि उसको अपने साथ लेके चलें ताकि वो भी अपना कॉन्ट्रीब्यूशन अपने परिवार अपने पड़ोस अपने समाज और अपने देश या जहाँ पे भी वो रहता है उसके लिए वो उस पर काम कर सकें। क्योंकि आप देखेंगे कि मेंटल हेल्थ का जो मुद्दा है आज की तारीख में बहुत मतलब क्रिटिकल होता जा रहा है।
तो इसे एक शब्द में हम इस तरीके से कह सकते हैं कि मानसिक स्वास्थ्य जो है वो हमारे मेंटल डिसऑर्डर से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे लिए।
जी मैम, जी।
धन्यवाद। इस, अभी इसी क्रम में मतलब हम बात करेंगे कि मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दे जो विशेष रूप से भारतीय संदर्भ में हैं, उनमें ध्यान देने की आवश्यकता क्यों है?
मैम जो ये वाला आपका जो प्रश्न है, ये मुझे लगता है कि एज अ मतलब मनोविज्ञान का छात्र होने के नाते हमारे लिए, हम सबके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम इन मुद्दों को, विशेषकर जब हमने भारतीय संदर्भ में जब इन मुद्दों को पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं या सम, समझते हैं या समझाते हैं, तो इसकी ज़रूरत क्यों है? तो इसके पीछे दो चीज़ें हैं। पहली, हमारे वहाँ आज भी आप देखेंगे कि डिमांड और सप्लाई का बहुत बड़ा गैप है। अगर हम देखें आ, आ, कि हमारे पास जो medical health practice mental health practitioners हैं, जिन्हें हम साइकोलॉजिस्ट बोलते हैं, जिन्हें हम साइकाट्रिस्ट बोलते हैं, उनकी आ, उनकी डिमांड बहुत ज़्यादा है बट सप्लाई बहुत कम है, है ना। ये पहला इशू है। दूसरा इशू जो है, हमारे वहाँ आज भी अगर हम अपने परंपरागत समाज को देखें तो हमारे यहाँ मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित जो भी समस्याएं हैं उनके पीछे एक सोशल स्टिग्मा जुड़ा हुआ है। हम लोग उनको देवीय प्रकोप के रूप में या किसी एक पनिशमेंट के रूप में या किसी मतलब एक सुपर नेचुरल पावर के संदर्भ में ज़्यादा लेते हैं, और ये किसी एक राज्य, किसी एक क्षेत्र विशेष तक वहाँ पे संबंधित नहीं है, ये पूरे भारत की वस्तु स्थिति ऐसी है। इसके अलावा जब हम देखेंगे, अभी कुछ समय पहले 2017 के आसपास में जो हमारे भूतपूर्व प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद, उन्होंने अपने एक जो लेक्चर दे रहे थे उसमें उन्होंने चेताया भी था कि हम हम मतलब भारत, हम लोग धीरे धीरे एक ऐसे क्षेत्र की ओर मूव ऑन कर रहे हैं जहाँ पे मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित एक नई समस्या एक सुनामी के रूप में हमारे पास आने वाली है। ठीक है, इसके अलावा अगर आप देखेंगे तकरीबन हमारी जो टोटल पॉपुलेशन है 1.3 अरब की जो हमारी पॉपुलेशन है इंडिया की, उसका तकरीबन 10% जो लोग हैं वो किसी न किसी रूप में किसी न किसी प्रकार की मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित समस्याओं से ग्रसित हैं। ऐसी अगर आप डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट देखेंगे तो डब्ल्यू एच ओ भी कहता है कि भारत जो है डेवलप तो हो रहा है, लेकिन उस डेवलप होने के साथ ही साथ उसमें कुछ समस्याएं भी उसमें निकल के आ रही हैं। ठीक है, और मानसिक स्वास्थ्य की समस्याएं इनमें सबसे प्रमुख हैं।
तो बिल्कुल जैसे कि आपने बताया कि जो स्टिग्मा है मानसिक स्वास्थ्य को लेके या मानसिक विकारों को लेके, उसको हटाने की ज़रूरत काफ़ी हद तक महसूस की जा रही है।
जी।
अच्छा, ये मानसिक स्वास्थ्य जो है ये एक मुद्दा किसके लिए है? तब
मैम, मुद्दा ये वैसे तो देखा जाए सबके लिए है, लेकिन जब क्योंकि हम आज इंटरनेशनल यूथ डे के रेफरेंस में इसकी बात कर रहे हैं, तो युवाओं का युवाओं के जो इश्यूज हैं वह वो सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाते हैं। युवाओं के इश्यूज क्यों प्रोमिनेंट हो जाते हैं? क्योंकि युवा जो है किसी भी देश की एक असेट्स मानी जाती है। होने को जो युवाओं के अलावा जो ओल्ड एज पीपल हैं वो लोग भी असेट्स माने जाते हैं, क्योंकि वो अपने अनुभव को शेयर करते हैं अपने समाज के साथ, नई पीढ़ी के साथ। बट युवा क्या होता है, वो किसी भी देश का, किसी भी समाज का एक भविष्य होता है। अगर उस युवाओं की समस्याओं को डील ना करा जाए तो क्या होगा, न केवल उस व्यक्ति का नुकसान होता है बल्कि उससे जुड़े हुए जो अन्य लोग हैं उनको भी नुकसान देखने को मिलता है। इसलिए हमने जब मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दे की बात करते हैं तो युवाओं को विशेष रूप से हम इसमें सम्मिलित करते हैं। एक रिपोर्ट है जहाँ पे वो कहता है कि जो मतलब इंडिया के प्रोस्पेक्टिव में नहीं है बल्कि वो यूएस के प्रोस्पेक्टिव में है, जहाँ पे कहते हैं कि तकरीबन पाँच, हर पाँच में से एक बंदा, मतलब अगर यूएस की अगर हम बात करें, वो किसी न किसी मानसिक समस्या से वहाँ पे ग्रसित हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा अभी हाल फिलहाल में अपनी न्यूज़ में भी देखा होगा कि वहाँ पे गन कल्चर का कंसेप्ट बहुत ज़्यादा है। छोटे छोटे बच्चे वहाँ पे किसी भी प्रॉब्लम में जब वो फंसते हैं, मतलब स्कूल में कोई भी इश्यूज होता है तो एकदम से वहाँ पे मतलब वायलेंट बहुत जल्दी हो जाते हैं, है ना। इंडिया में फॉर्चुनेटली अभी इतना गन कल्चर है नहीं, क्योंकि मतलब हमारे वहाँ बहुत ज़्यादा लीगल रिस्ट्रिक्शंस ज़्यादा हैं। बट स्टिल अगर आप देखेंगे इधर कुछ टाइम में अभी आपने देखा भी होगा, अभी समाचार में एक एक एपिसोड भी आया था बाकायदा, मेरे को याद आ रहा है, और आपने सुना भी होगा, राजस्थान का एक, एक जगह है कोटा।
जी जी जी।
तो कोटा जो है बाकायदा फेमस है अपने इस मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित समस्याओं को लेके, है ना, जहाँ पे सुसाइड, हाँ यस, तो सुसाइड रेट उस उस क्षेत्र में ज़्यादा है।
जी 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 बिल्कुल सुसाइड्स बहुत ज़्यादा हैं।
और सुसाइड करने वाले जो अधिकतर जो हैं वो सारे युवा हैं, जो भारत के अलग अलग कोने से, अलग अलग प्रांत से, अलग अलग परिवार को का प्रतिनिधित्व करते हुए वहाँ पे रह रहे हैं। बट उनकी समस्याएं ऐसी हैं कि उनकी समस्याओं को कोई सुनता नहीं है।
जी जी जी। तो अ, सर अ, मतलब एक जनरल सा क्वेश्चन है कि अ, मानसिक स्वास्थ्य को एक मुद्दे के रूप में अ, जानने की मतलब आवश्यकता कब पड़ी?
मैम देखिए, अगर हम उसको समस्याओं को जानने की बात करें, जब भी कोई बिहेवियरल चेंजेस आए तो आप मान के चलिए कि मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित कुछ ना कुछ समस्या आ रही है, है ना। क्योंकि हम हम साइकोलॉजी में एक वर्ड पढ़ते हैं लर्निंग, मतलब, और जब उसमें एक वर्ड पढ़ते हैं चेंजेस इन बिहेवियर, है ना।
हम्म।
और वो जब भी वो कुछ चीज़ नई लर्न कर रहा है, पॉजिटिव वे में कर रहा है, बहुत अच्छी बात है, बिहेवियर तब भी चेंज आएगा, नेगेटिव वे में कर रहा है तब भी बिहेवियर में चेंज आएगा। तो आपको अपने जो भी आपके आसपास के लोग हैं उनके उनके बिहेवियर को बहुत माइन्यूटली उनको ऑब्जर्व करें। ऑब्जर्वेशन स्किल्स को आप अपने आपको इन्हेंस करने की ज़रूरत है। और जो आपने बात बोली कि मतलब कब करना चाहिए, मैं मैं इसके लिए एक वर्ड यूज़ करता हूँ, एब इनिशियो, मतलब जितनी जैसे आपको लगे कि कुछ समस्या हो रही है, वैसे ही उन समस्याओं का निराकरण बहुत ज़रूरी है, क्योंकि समस्या कब कैंसर का रूप ले ले किसी को नहीं पता। तो उसको पहले ही स्टेज में अगर उसको करेक्ट कर दें तो वो कभी विकराल नहीं बनेगी।
जी बिल्कुल।
क्योंकि आप अगर आप भी मनोविज्ञान की छात्रा हैं, आपने भी देखा होगा हम साइकोसिस और साइकोन्यूरोसिस का डिफरेंस पढ़ते हैं और दोनों के बीच में एक बॉर्डर लाइन का डिफरेंस होता है।
जी बिल्कुल।
कब एक साइकोसिस का पेशेंट साइकोन्यूरोसिस में कन्वर्ट हो जाता है या साइकोन्यूरोसिस का पेशेंट साइकोसिस में कन्वर्ट हो जाता है, नोबडी नोज। तो हमें हमें केवल उसी चीज़ में हमें रखना है।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। तो मानसिक स्वास्थ्य और मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियाँ तो बहुत हैं, लेकिन जाते जाते सर इतना भी बता जाइए कि इनका समाधान कौन कर सकता है।
जी। मैडम, समाधान आप और हम और हम सभी लोग कर सकते हैं, है ना? क्योंकि मैंने आपको जो पहला सवाल बोला ना कि हमारे स्पेशली अगर हम भारत के रेफरेंस में अगर बात करें तो यहाँ पे डिमांड और सप्लाई बहुत ज़्यादा है, मांग बहुत ज़्यादा है है ना? और सप्लाई बहुत कम है आ, कम है। तो अब ऐसे में हम सब हम केवल डॉक्टर्स के भरोसे या साइकोलॉजिस्ट के भरोसे या साइकाट्रिस्ट के भरोसे नहीं रह सकते। हमें अपनी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी को खुद ही समझना पड़ेगा। हम एक परिवार के सदस्य होने के नाते, एक टीचर होने के नाते, जो जो भी हमारी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम देखें, समझें और न केवल देखें नहीं, केवल समझें नहीं, समझने के बाद जो भी समस्याएँ हैं आपकी, मेरी या हमसे जुड़े हुए हमारे आसपास के जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, स्पेशली जब हम यूथ की बात करते हैं, क्योंकि आज का टॉपिक ही यूथ को लेके है, तो उनकी समस्याओं को समझें, एक समाधान उन्हें प्रोवाइड करने की कोशिश करें, है ना? क्योंकि अभी आप, आप साइकोलॉजी में हम एक वर्ड पढ़ते हैं ना कि हमें केवल उनका कॉग्निटिव कॉग्निशन को डेवलप करना है। जिस दिन उनका कॉग्निशन डेवलप होगा तो मुझे नहीं लगता है कि कोई भी छात्र, कोई भी युवा किसी भी तरीके की आपका मानसिक स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से ग्रसित होगा। और क्योंकि मानसिक स्वास्थ्य में केवल उसके उसका साइकोलॉजिकल नहीं बल्कि इसके अलावा उनके बिहेवियरल चेंजेस, जैसे मैंने पहले ही बोला, ड्रग अब्यूज़ को लेके, अल्कोहलिज्म को लेके या दूसरी चीज़ों को लेके बहुत सी चीज़ें रहती हैं।
जी
तो ये आप और मतलब जितने भी लोग हैं समाज से जुड़े हुए, वो सब लोग मिलकर ही कर सकते हैं।
जी बिल्कुल। तो इसे एक लाइन में हम इस तरीके से कह सकते हैं कि अगर माता पिता को या शिक्षक को या दोस्तों को बच्चे में कोई परिवर्तन नज़र आता है, किसी तरीके का कोई आ, उसके बिहेवियर में कोई चेंज नज़र आता है जो कि उसको परेशान कर रहा है और आपको भी लग रहा है कि हाँ वो किसी परेशानी में है, तो उससे बात करें। आ, उसको आ, अगर आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो कम से कम उसके पेरेंट्स को इन्फॉर्म करें, या पेरेंट टीचर्स हैं, स्कूल के टीचर्स हैं या फ्रेंड्स हैं तो पेरेंट्स को इन्फॉर्म करें। अगर पेरेंट्स को ऐसा लग रहा है तो डेफिनेटली कोई न कुछ कदम उठाएँ।
इसीलिए मैम आपको याद होगा कि आपने और हम कुछ जो टीम है, हम लोगों ने एक इनिशिएटिव भी लेने की कोशिश करी है, आओ बातें करें।
जी बिल्कुल बिल्कुल। अ, तो बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। आपने मानसिक स्वास्थ्य और युवाओं से जुड़ी जितनी भी बातें थी व्यवहार संबंधी या मनोविज्ञान से संबंधित, उसके बारे में जानकारी दी। Thank you so much sir.
Thank you ma'am.